हेलो दोस्तों आज हम पहुंच चुके हैं हर्चंदपूर आर्टियो आफिस चले हों यहां पर हम गेट की तरफ से अंदर को एंट्रे लेते हैं यह हर्चंदपूर से तीन किलोमीटर पड़ेगा राइट साइड में अगर राव रैली से आते हुए आप आते हैं तो और यहां के सारे बहुत लोग हैं और दो गारी भी खड़ी है नहीं इतनी सारी पुलिस यहां पर देखने को नहीं मिलती बस दो चार रहती हैं बस इस से ज्यादा नहीं रहती यहां पर यह को लिकान इस्टिटूट आफ इंडिया यह हम में थोड़ा बाहर जाना पड़ गया था उस से चलते हुए जब जाते हैं तो यहां पर आपको सामने एक बोड दिखाई देगा आपको पास से दिखाता हूं यह पायो मेट्रिक लाइसंस वेरिफिकेशन है उसके बाद मैं आप जाएंगे आगे तो उसके बाद यहां पर लिखा काउंटर नमबर वन यहां पर आधार होगा यहां पर अधार वेरिफिकेशन करवा लीजिए को उसके बाद काउंटर नंबर दो पे जाईएगा काउंटर नंबर दो उसी के जस्ट साइड में हैं और यहां पर थोड़ा हम बाहर निकलाए थे यहां पर यह गाड़ी वाड़ी खड़ी हैं यह जो डंफर उंफर जायेगा बद उसके बाद मैं आपको इस तरह बेंद दिया जाएगा यहां पर देखो यह चार ठदी है दो पर रहJust के लिए जाती है तुरी ठेस्ट लिए जाता आपका आपकर ट्रेन लोगों करके मैंने दिखा यह हमारे लोगों के लिए यहां पर हम लोग अपना बाइक पार्किंग कर सकते हैं आराम से चार फ़या बाइक को कोई भी दिक्कत नहीं और हम लोग इस तरह से पीछे को बाहर निकल जाएंगे यहां से उस तरफ और ये जो सामने बैठा ये सिकूर्टी गार्ड यहां पर जब आओगे तो आपका नाम मॉबाइल नमबर यहां पर लिखा जाएगा माकी सब कर नहीं लिखते मेरा तो लिखा गया था उसके बाद हमने बाइक बाप की इस बार बाहर ही खड़ी कर दिया था उसके बाद यहां पर यहां रही हमारी बाइक उसके बाद फिर हम लोग हमारा कम हो जाने के बाद में हम चल देते हैं यहां पर अपने राव रैली की तरफ देखो लोग आते जाते हैं यही बोर्ड आपको सामने लिखा होगा ध्यान में रखना इससे आप लोगों को यह सब ह आर्टेन फॉर्ट से सिर्फ यह तीन किलोमीटर है और मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट